Hello everyone, Testbook super coaching में आप सभी का स्वागत है। और जैसा आप सभी को पता है कि कल जो है वो upsc 2024 का एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ और उसमें आ, कुछ क्वेश्चन जो है वो सिंपल थे, कुछ क्वेश्चंस काफ़ी टफ थे। तो यहाँ पर हम लोग इतिहास और कला और संस्कृति से संबंधित जो है प्रश्न जो आए थे उनका विश्लेषण करेंगे। और आ, मैं आपको ये भी बताऊंगा कि उसमें से आ, कुछ कितने क्वेश्चंस जो हैं वो नोट्स और डिस्कशन से आए थे। तो मैं चाहूँगा कि इसमें आप सभी लोगों का एक पार्टिसिपेशन हो और आप देखिए कि इसमें क्वेश्चंस जो हैं वो किस लेवल के आए। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग उसको शुरू करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन जो है वो है कि यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की सूची में निम्नलिखित में से कौन सा नवीनतम समावेश था। ठीक है, तो ये वाला जो क्वेश्चन था, तो जैसा आप मेरी फिगर इसमें देख रहे हैं कि 25 मई को हम लोगों ने ये वाला टॉपिक डिस्कस किया था और उसका लिंक जो है वो ये भी है, आप चाहें तो उसको देख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए मैंने बताया है कि गुजरात का जो गरबा है वो अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के रूप में मान्यता प्राप्त है। तो इस तरीके से इसका सही आंसर यहाँ पर गरबा हो गया। और ये वाला क्वेश्चन जो है वो एज it is video से आ गया और इसी वीडियो से ही दूसरा क्वेश्चन जो है वो भी आया हुआ था। ठीक है, सो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर यहां पर सी हुआ। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। ठीक है, और इसमें हम लोगों ने काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस की थी। इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर टू को देखिए। सो क्वेश्चन नंबर टू में क्वेश्चन पूछा गया कि यूनेस्को के द्वारा जारी विश्व धरोहर सूची में शामिल की गई निम्नलिखित चीजों में से या निम्नलिखित संपत्तियों में से कौन सी वर्ष 2023 में आई थी। तो एक ऑप्शन था यहां पर शांति निकेतन, रानी की बाव, होयसल के पवित्र मंदिर समूह और बोध गया स्थित मंदिर परिसर। तो यहां पर रानी की बाव और बोध गया स्थित मंदिर परिसर जो है ये पहले ही शामिल हो चुके थे। होयसल के जो पवित्र समूह है वो देखिए मैंने यहाँ पर डिस्कस भी किया है, है ना, कि इनको विश्व धरोहर के रूप में मान्यता दी गई और इस तरीके से यहाँ पर ये सही हुआ। इसका जो ये लिंक है, जब आप इस लिंक में देखेंगे तो इस लिंक में मैंने पूरा बताया है कि इस साल शांति निकेतन को भी इसमें शामिल किया गया था। तो इस तरीके से शांति निकेतन और होयसल के जो पवित्र मंदिर समूह हैं वो यहाँ पर आए हैं। तो ये एक हम कह सकते हैं एक संयोग हो सकता है और एक जैसे इसको चांस कहा जाए कि एक ही वीडियो से दो क्वेश्चन आए और दोनों ही करंट का जो इंडियन आर्ट एंड कल्चर था उससे क्वेश्चन आ गए। तो यहाँ पर सही आंसर हुआ केवल दो। ठीक है, सो क्वेश्चन नंबर दो का आंसर जो है वो केवल दो है और ये वीडियो का लिंक जो है वो आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया हुआ है। इसको वीडियो को आप पूरा देख लीजिएगा, है ना, तो हो सकता है कि आगे आने वाले एग्जाम्स में भी आपको इसकी मदद मिलेगी।
चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री पर आते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री जो है उसमें यह कहा गया है कि प्राचीन भारत के संदर्भ में, है ना, प्राचीन भारत के संदर्भ में गौतम बुद्ध को सामान्यतः किन किन उपनामों से जाना जाता था। तो यहां पर पहला नाम दिया गया है नायपुत्र, दूसरा दिया गया है शाक्यमुनि और तीसरा दिया गया है तथागत। ठीक है, तो यदि हम नायपुत्र को देखें तो ये महावीर जैन का नाम है, तो जाहिर सी बात है कि ये यहां पर गलत हो गया। अब यदि पहला गलत है तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। शाक्य मुनि इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये शाक्य कुल के थे, तो ये सही है। तीसरा पॉइंट यहां पर आता है तथागत। तो तथागत का मतलब होता है कि जिसका ज्ञान एकदम सत्य है। ठीक है, तो जिसका ज्ञान एकदम सत्य है वो यहां पर हम कह सकते हैं। तो यहां पर ऑप्शन जो है वो दो और तीन जो है वो सही है। So option B is right answer. ठीक है, सो क्वेश्चन नंबर थ्री का जो है वो यहां पर सही आंसर आएगा बी, क्योंकि यहां पर शाक्य मुनि और तथागत यही दो सही हैं, नायपुत्र जो है वो सही नहीं है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर यहां पर बी हो गया। तो अब इसका प्रूफ देख लेते हैं कि ये जो है वो नोट से एज इट इज क्वेश्चन पूछा गया था, है ना। और ये देखिए, तो यहां पर ये नोट्स जो मैंने दिए थे उसमें यहां पर आता है कि बुद्ध के अष्टांगिक मार्ग का स्रोत तैत्तिरीय उपनिषद है, सुत्त पिटक को प्रारंभिक बौद्ध धर्म का इंसाइक्लोपीडिया कहा जाता है और महात्मा बुद्ध तीन नामों से जाने गए, बुद्ध, तथागत और शाक्य मुनि। तो ये दोनों ही नाम देखिए तो यहां पर आ रहे हैं। तो इस तरीके से इसका सही आंसर जो है वो तथागत और शाक्य मुनि हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर। तो ये वाला क्वेश्चन भी डिस्कस हुआ था। ठीक है, यहां पर देखिए अब की बार यूपीएससी ने एक पैटर्न चेंज किया। जैसे वो पहले पुरातात्विक स्थल और राज्य के बारे में बात करती थी या पुरातात्विक स्थल या उसके विवरण के बारे में बात करती थी, अब की बार ये पैटर्न चेंज होके ये तीनों ही चीजें आ गई। तो अब चंद्रकेतुगढ़ उड़ीसा व्यापार बंदरगाह शहर, हम लोगों ने इसको डिस्कस किया था कि चंद्रकेतुगढ़ में टेराकोटा की कला है और ये यहाँ पर क्वेश्चन आया हुआ है यूपीएससी में पहले, ये हम लोगों ने डिस्कस भी किया था। तो इस तरीके से चंद्रकेतुगढ़ जो है वो उड़ीसा में ना होकर बल्कि पश्चिम बंगाल में है, है ना। तो यहां पर ये गलत हो गया। ठीक है, दूसरा है इनाम गांव महाराष्ट्र। तो यदि पहला गलत हो गया तो ये गलत हो गया और ये गलत हो गया। तो अब हमारे पास दो ऑप्शन बचे, दो और तीन और तीन और चार, इसका मतलब तीन कॉमन है तो तीसरा तो सही है। ठीक है, तीसरा या दूसरा यहां पर इनाम गांव महाराष्ट्र में जो कि ताम्रपाषाणिक स्थल है, तो ये भी पूरा का पूरा नोट से आ गया था, तो ये वाला सही है। शालीहुंडम जो है वो यहाँ पर शैलकृत गुफा मंदिर यहाँ पर नहीं है, तो सही आंसर जो है वो यहाँ पर भी आया।
अब क्वेश्चन नंबर फोर का यदि हम देखें कि क्वेश्चन नंबर फोर जो है वो किस तरीके से हम लोगों ने डिस्कस किया था, उसका भी मैं आपको एक प्रूफ दे देता हूँ, ठीक है। और देखिए ये हम लोगों ने यहाँ पर एक डिस्कस किया था, ये वाला क्वेश्चन जो है वो यूपीएससी में आया हुआ था। तो चंद्रकेतुगढ़ जो है वो टेराकोटा कला है, ये सही है, है ना। और इनाम गांव के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि इनाम गांव ताम्रपाषाण काल की सबसे बड़ी बस्ती थी जो कि महाराष्ट्र में है और ये भीमा नदी की सहायक घोड़ नदी के निकट स्थित है। तो इनाम गांव में लोग जो हैं वो 3600 से 2700 साल पहले यहाँ पर रहते थे। तो इस तरीके से ये वाला प्रश्न भी पूरा का पूरा नोट से ही आया था या डिस्कशन से हम कह सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहां पर आया कि मध्यकालीन भारत के निम्नलिखित शासकों में से किसने पुर्तगालियों को भटकल में एक यहां पर किला बनाने की अनुमति दी थी, ठीक है। तो यहां पर पुर्तगालियों के सबसे अच्छे संबंध जो हैं वो कृष्णदेवराय से रहे हैं। कृष्णदेवराय का पीरियड जो है वो 1509 से लेकर 1529 तक था और बाबरनामा में भी बाबर जो है वो कृष्णदेवराय को भारत का सबसे शक्तिशाली शासक कहता है। पुर्तगालियों का जो उत्कर्ष है वो एक्चुअली में अल्बुकर्क के समय हुआ और अल्बुकर्क का समय आता है 1509 से लेकर 1515, ठीक है। तो अब यहां पर 1510 में वो गोवा को जीत रहा है और 1510 में वो गोवा को छीन रहा है यूसुफ आदिल शाह से। तो कृष्णदेवराय के पुर्तगालियों से जो संबंधों का आधार था वो यहां पर दो चीजों में था, क्योंकि वो बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल शाह से उनकी शत्रुता थी और दूसरी बात विजयनगर को जो घोड़े की आपूर्ति थी वो भी पुर्तगालियों के माध्यम से हो रही थी। तो यहां पर सही आंसर हो गया ए। अब इसमें हम देखते हैं कि ये वाली चीज जो है वो एज इट इज डिस्कस हुई थी, ठीक है। और ये वाला क्वेश्चन भी पूरा का पूरा नोट से ही आया है। यहां पर यदि आप देखें तो यहां पर ये पूरा नोट्स जो था उसमें साफ-साफ लिखा है कि यहां पर भटकल में एक कारखाना बनाने की स्थापना की मंजूरी दी गई और यहां पर विजयनगर को ही आयातित घोड़े बेचने का वचन दिया गया, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा जो क्वेश्चन है वो यहां पर एज इट इज नोट से आया था और इस तरीके से इसका सही आंसर जो है वो कृष्णदेव राय हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन जो है वो यहां पर आया कि कॉर्नवालिस के द्वारा राजस्व संग्रहण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो यहां पर दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको यह बताना था कि इनमें से कौन सा या कौन से सही है, ठीक है।
तो कौन सा या कौन से सही है उसमें हम देखें तो पहली बात आ रही है कि राजस्व संग्रहण के रैयतवाड़ी बंदोबस्त के अधीन किसानों को फसल खराब होने या प्राकृतिक आपदाओं की स्थिति में राजस्व भुगतान से छूट दी गई थी, तो ये स्टेटमेंट गलत है। ठीक है, रैयतवाड़ी व्यवस्था में ऐसी कोई भी सिस्टम नहीं था कि जहां पर उनको प्राकृतिक आपदाओं से यदि कुछ हो जाता है तो उनको राजस्व से छूट दी गई थी। और दूसरी बात यदि हम देखें तो कॉर्नवालिस के द्वारा यहां पर पूछा जा रहा है। यदि हम रैयतवाड़ी व्यवस्था को देखें तो रैयतवाड़ी व्यवस्था जो है वो उसके एक्चुअल जो प्रवर्तक हैं वो थॉमस मुनरो को माना जाता है, जो कि 1820 से 1827 तक मद्रास के गवर्नर थे। तो पहला स्टेटमेंट यहां पर गलत हो गया। दूसरा स्टेटमेंट है कि बंगाल जो है वो स्थायी बंदोबस्त के अधीन यदि जमींदार नियत तिथि पर या उससे पहले राज्य को राजस्व का भुगतान करने में विफल रहता तो उसे उसकी जमींदारी से हटा दिया जाता, तो ये सही है। ठीक है, और इसी को यहां पर हम सूर्यास्त कानून या सनसेट लॉ से भी जोड़ सकते हैं। तो सनसेट लॉ में भी यह कहा गया था कि यदि कोई जमींदार एक नियत तिथि तक सनसेट के पहले यदि वो जमा नहीं करता है तो ऐसी स्थिति में उसकी जमींदारी छीन ली जाएगी। तो यहां पर सही आंसर क्या हुआ, केवल दो। ठीक है, तो एक बार इस क्वेश्चन को देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर यहां पर इसका जो आंसर है वो दो होगा। अब इसका देखें तो ये वाला क्वेश्चन भी एज इट इज पूरा नोट से ही आया था, तो इसका भी हम लोग एक बार नमूना देख लेते हैं। ठीक है, तो इस चीज से इसको देखें तो यहां पर देखिए ये पॉइंट डिस्कस हुआ था नोट्स में कि किसानों को फसल खराब होने या प्राकृतिक आपदाओं की स्थिति में राजस्व भुगतान से कोई भी छूट नहीं दी गई थी। तो पहला स्टेटमेंट इसलिए गलत हुआ। यदि जमींदार नियत तिथि पर या उससे पहले राज्य को राजस्व का भुगतान करने में विफल रहता था तो उसे जमींदारी से मुक्त कर दिया जाता था, और ये चीजें यहां पर सूर्यास्त कानून में आती हैं। ठीक है, तो इस तरीके से ये वाला प्रश्न भी पूरा का पूरा नोट से आ गया था। तो इस तरीके से यहां पर इसका सही आंसर हो गया बी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो है वो यहां पर कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो निम्नलिखित कथनों पर विचार करें में पहला है कि उपनिषदों में कोई नीति कथा या पैराबल नहीं है, और दूसरा स्टेटमेंट यहां पर यह कह गया कि उपनिषदों की रचना पुराणों से भी पहले हुई थी। तो आपको यह बताना है कि इनमें से कौन सा या कौन से सही। अब यदि हम पहला स्टेटमेंट देखें कि उपनिषदों में कोई नीति कथा नहीं है तो यह गलत है। उपनिषदों को देखिए हम लोग वेदांत के नाम से जानते हैं, और यहां पर रहस्यात्मक है ना, और दार्शनिक विषयों का वर्णन हुआ है। ठीक है, तो जाहिर सी बात है कि नीति कथाएं या पैरेबल्स जरूर रही होंगी। तो पहला स्टेटमेंट यहां पर गलत हो गया। दूसरा स्टेटमेंट है कि उपनिषदों की रचना पुराणों से भी पहले हुई थी, तो यह सही है। उपनिषदों का जो रचनाकाल है वो 900 बीसी से 300 एडी तक माना जाता है, जबकि पुराणों का रचनाकाल जो है वो तीसरी या चौथी सदी से माना जाता है। ठीक है, तो तीसरी या चौथी सदी से इसको मानते हैं। तो यहां पर दूसरा स्टेटमेंट सही है, पहला स्टेटमेंट गलत है, तो यहां पर सही आंसर भी बी हुआ। अब ये वाला प्रश्न जो है, ये वाला भी पूरा का पूरा नोट से ही आया था, तो उसको भी हम लोग देख लेते हैं। ठीक है, और इसमें यहां पर समझते हैं कि यहां पर देखिए, इसमें ये मैंने बताया था कि उपनिषद जो है वो उत्तर वैदिक काल की रचनाएं हैं और इनसे हमें आर्यों के प्राचीन दार्शनिक विचारों का ज्ञान प्राप्त होता है। इसे पर विद्या या आध्यात्म विद्या भी कहते हैं। अधिकांश पुराणों की रचना तीसरी चौथी सदी में हुई और अमर कोश में पुराणों के पांच विषय जो हैं वो दिए गए हैं। तो ये वाला प्रश्न जो है वो पूरा का पूरा लो मतलब नोट से ही आया था। तो इस तरीके से आ, इसका सही आंसर जो है वो हम लोगों ने डिस्कस किया। आगे बढ़ते हैं अब, ठीक है। अब यहां पर देखिए, ये वाला क्वेश्चन जो है वो पोस्ट इंडिपेंडेंस का है, है ना, लेकिन यदि हम इसमें थोड़ा सा भी सोचेंगे तो इसका आंसर निकल आएगा। ठीक है, ये वाला क्वेश्चन जो है वो डिस्कशन में नहीं आ पाया था। तो यहां पर देखिए, दल और उसके नेता की बात की गई है। भारतीय जनसंघ श्यामा प्रसाद मुखर्जी, तो ये सही है, जनसंघ के संस्थापक श्यामा प्रसाद मुखर्जी थे। सोशलिस्ट पार्टी या समाजवादी पार्टी की स्थापना 1934 में हुई थी और इसमें आचार्य नरेंद्र देव, जयप्रकाश नारायण, मीनू मसानी, अच्युत पटवर्धन, राम मनोहर लोहिया, ये सभी लोग शामिल थे, तो ये गलत हो गया। कांग्रेस फॉर डेमोक्रेसी की स्थापना जगजीवन राम ने की थी जब इंदिरा गांधी ने आपातकाल को लगाया था, है ना, 1975 में। तो इस तरीके से जगजीवन राम के द्वारा इस पार्टी की स्थापना की गई और स्वतंत्र पार्टी की स्थापना जो है वो सी राजगोपालाचारी के द्वारा की गई। तो यहां पर यदि हम देखें तो दूसरा और चौथा जो है वो गलत हैं, पहला और तीसरा दोनों ही सही हैं। तो यहां पर यदि हम देखें तो सही सुमेलित हैं तो वो केवल दो हैं। जनसंघ के संस्थापक जो हैं वो श्यामा प्रसाद मुखर्जी हैं और जो स्वतंत्र पार्टी है Congress, sorry Congress for democracy है वो जगजीवन राम की है। ठीक है, तो इस तरीके से इसका सही आंसर भी हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी नाटककार भास की रचना है।
तो ये वाला प्रश्न जो है वो थोड़ा सा टफ लग रहा है, लेकिन यदि हम एलिमिनेशन मेथड से देखें तो इसका आंसर हम बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। ठीक है, अब जैसे यहाँ पर यदि हम नाट्यशास्त्र को देखें तो नाट्यशास्त्र के रचयिता हैं भरत मुनि, है ना, और महाभाष्य के रचयिता हैं पतंजलि। ठीक है, तो इस तरीके से ये दोनों ऑप्शन तो नहीं होंगे। अब बचे हमारे पास ए और सी। तो काव्यालंकार को जो है इसको रचित किया था भामह मुनि ने, तो यहाँ पर यह भी जो है वो नहीं होगा और सही आंसर है सी, मध्यम व्यायोग। तो इसको आप एलिमिनेशन मेथड से कर सकते हैं यदि आपको तीनों ही पुस्तकों के या इन सब चीजों के नाम याद है। ठीक है, तो ये वाला प्रश्न भी पूरा का पूरा नोट से ही था, इसको भी हम लोग देख लेते हैं। ठीक है, और इसमें हम देखते हैं तो ये देखिए मैंने यहाँ पर चीजें दी थी। दंडी की जो रचना है वो है काव्य दर्शन, दशकुमार चरित और भास की ये सारी रचनाएं हैं। दूत घटोत्कच, कर्णभार, मध्यम व्यायोग, उरुभंग, दूत वाक्य, पंचरात्र, बालचरित, अभिषेक, प्रतिज्ञा, यौगंधरायण, अविमारक, प्रतिमा, स्वप्नवासवदत्ता और चारुदत्त। तो सबसे ज्यादा जो फेमस हैं वो हैं स्वप्नवासवदत्ता, चारुदत्त और प्रतिज्ञा यौगंधरायण। तो अब की बार यूपीएससी ने जो है वो इससे क्वेश्चन पूछ लिया, तो ये जो बाकी बचे हुए हैं इनको भी ध्यान दे दीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कि आगे आने वाले समय में इससे भी प्रश्न आ जाए। ठीक है, तो इस तरीके से भास की जो रचना है वो है मध्यम व्यायोग। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है संघभूति, एक भारतीय बौद्ध भिक्षु जिन्होंने चौथी सदी ईस्वी के अंत में चीन की यात्रा की, निम्नलिखित में से किस पर भाष्य के लेखक थे? तो हिस्ट्री के जितने भी क्वेश्चन आए थे यदि हम देखें तो सबसे टफ जो है वो यही था, क्योंकि इसमें सारी किताबों के नाम यदि आपको पता है तभी आप इसको अटेम्प्ट करिए, नहीं तो इस ऐसे क्वेश्चंस को छोड़ देना बेहतर था। इसका सही आंसर जो है वो है सर्वास्तिवाद विनय। तो यदि प्रज्ञा पारमिता सूत्र का लेखक आपको पता है, विशुद्धि मग का पता है और ललित विस्तर का पता है, तभी आप इन तरी, इस तरीके के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करें, नहीं तो इस तरीके के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना जो है वो कहीं ना कहीं रिस्क हो जाता है। तो इसका सही आंसर जो है वो सी है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। हम्म, अब अगला क्वेश्चन है कि भारत सरकार अधिनियम 1935 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो यहाँ पर देखिए, यदि मैं आपको याद होगा तो तेरह, सोलह जून के पहले जो मैंने स्ट्रेटजी वाली एक क्लास ली थी उसमें मैंने बताया था कि कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट से क्वेश्चन एक जरूर आता है हर साल। तो 1773 से लेकर 1947 तक मैंने पूरा बताया था। तो अब की बार उसी स्ट्रेटजी के अंतर्गत ये 1935 वाला क्वेश्चन आया है। इसमें यह कहा गया है कि इसमें ब्रिटिश भारतीय प्रांतों और देशी रियासतों को मिलाकर एक अखिल भारतीय परिसंघ या फेडरेशन की स्थापना का प्रावधान किया गया, तो ये यहां पर सही है।
दूसरा है कि रक्षा और विदेश संबंधी मामलों को परिसंघी विधानमंडल के नियंत्रण के अधीन रखा गया, तो ये गलत है। ठीक है, ब्रिटिश सरकार जो है वो काफी होशियार थी और इस तरीके के जो भी मैटर्स थे, चाहे वो रक्षा हो, विदेशी मामले हो, धार्मिक मामले हो, जनजातीय मामले हो, उनका वो कंट्रोल अपने हाथ में रखती थी। तो इस तरीके से पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा गलत है, तो सही आंसर यहां पर हुआ केवल एक। अब ये वाला प्रश्न जो है ये पूरा का पूरा नोट से ही आया था, उसको भी हम लोग देख लेते हैं। ठीक है, और इसमें यदि हम देखें तो यहां पर देखिए तो ये पहला पॉइंट जो है वो ये कह रहा है कि 11 ब्रिटिश प्रांतों, 6 कमिश्नरियों और वो देशी रियासतें जो स्वेच्छा से इसमें शामिल हों, इस संघ को भारत, ब्रिटिश भारतीय प्रांत और कुछ भारतीय रियासतों जो कि संघ में होना चाहती थी से मिलकर बनाया गया था। तो ये जो फेडरेशन की स्थापना हुई है वो कहीं ना कहीं ये पूरी तरीके से जो ब्रिटिश भारतीय प्रांत थे वो सारे इसमें आ रहे थे या 11 पर आ रहे थे। दूसरा यहां पर आ रहा है कि संघ में प्रशासन के विषय दो भागों में विभाजित थे, हस्तांतरित और रक्षित। तो रक्षित विषयों में आप देखिए तो प्रतिरक्षा है, विदेशी मामले, धार्मिक विषय, जनजातीय क्षेत्र शामिल थे। बाकी सारे विषय जो हस्तांतरित वर्ग में शामिल थे। इसका मतलब ये था कि जो भी ऐसे विषय जो इन चारों के अलावा थे वो सब विधानमंडल को दिए गए थे। तो इस तरीके से ये पूरा का पूरा जो क्वेश्चन था वो पूरा नोट से आया था और देखा जाए तो ये क्वेश्चन काफी सिंपल था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये वाला क्वेश्चन जो है वो तो बहुत ही सिंपल है, है ना। पॉलिटी की तैयारी जब करते हैं या कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट पे जब हम लोग बात करते हैं तब ये वाला क्वेश्चन जरूर आता है कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के पहले संविधान के अस्थायी सभापति कौन थे, तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। तो ये बहुत सिंपल क्वेश्चन था। तो कुल मिला के यदि हम देखें तो 12 क्वेश्चन आए थे और 12 में से यदि हम देखें तो 10 क्वेश्चंस जो हैं, ठीक है, 12 में से 10 प्रश्न जो हैं वो नोट्स एंड डिस्कशन से आए थे, है ना। तो इस तरीके से मैं आपसे कहना चाहूंगा कि जो भी नोट्स दिए जा रहे हैं उनको पूरा मन लगाकर पढ़ें, क्योंकि कौन सा प्रश्न कहां से आ जाएगा कोई भरोसा नहीं है। ठीक है, यूपीएससी हर साल अपना पैटर्न चेंज कर रही है और अलग-अलग तरीके से क्वेश्चन पूछ रही है। जैसे अब की बार देखिए तो 2024 में काफी फैक्चुअल क्वेश्चंस थे, ठीक है, है ना, चाहे वो पॉलिटी में रहे हों या ज्योग्राफी में रहे हों या हिस्ट्री में रहे हों, तो फैक्चुअल क्वेश्चंस काफी आए थे। लेकिन ये जरूरी नहीं कि हर साल फैक्चुअल क्वेश्चन ही आए, तो conceptual question and factual question दोनों पर फोकस करें। ठीक है, सो ये चीजें थी।
सो, आप सभी लोगों का धन्यवाद। आप में से जिन लोगों ने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है वो लोग प्लीज़ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। ये क्यूआर कोड है टेलीग्राम चैनल का, है ना। और यदि आप टेलीग्राम चैनल पे सर्च करना चाहें तो आप ऐसे सर्च भी कर सकते हैं। तो टेलीग्राम चैनल के माध्यम से आपको कई सारी चीज़ें मिल रही हैं। जैसे यदि हम देखें तो यहाँ पर क्लासेस के लिंक्स मिल जाते हैं, ठीक है, प्लस क्लासेस के पीडीएफ्स भी मिलते हैं। इसके साथ साथ करंट अफेयर्स के पाँच क्वेश्चंस भी रोज आ रहे हैं और सबसे खास बात जो है वो मेंस की आंसर राइटिंग भी हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने में जो है वो फ़ायदा ही फ़ायदा है। तो जिन लोगों ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है वो लोग प्लीज़ ज्वाइन कर लें, ठीक है। तो इस तरीके से हिस्ट्री और इंडियन आर्ट एंड कल्चर का जो विश्लेषण था वो ख़त्म हुआ। और जैसा हम लोगों ने अभी देखा कि कुल 12 क्वेश्चन आए थे, 12 में से 10 क्वेश्चन ऐसे थे जो कि नोट्स या डिस्कशन से थे, ठीक है। तो संघभूति वाला क्वेश्चन और जो पोस्ट इंडिपेंडेंस वाला क्वेश्चन है यदि हम उसको हटा दें, ठीक है, तो बाकी सारे के सारे क्वेश्चंस जो हैं वो अटेम्प्ट किए जा सकते थे, ठीक है। तो आप सभी लोगों का धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच। और हम लोग आगे कुछ नई क्लासेस में मिलते हैं और इसमें जो भी नए नए टॉपिक्स होंगे वो हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक।